नमस्तों दोस्तों मैं बंकेट जैसवाल मैं आप सभी फ्रैंट्स को इंफर्मेशन शेर करना चाहूंगा पास्ट के समय में मैंने एक वीडियो अप्लोड किया था जिसमें स्टेट ये विकॉम हॉनर्स की जो गाइडलाइन थी वह आप सभी को कहना चाहूंगा वो लोग अपना second year continue नहीं कर पाये थे तो ऐसे जो भी स्टूर्स जो इस साल second year में आये हैं यानि कि become regular के स्टूरेंट्स स्टूरेंट्स हैं उनके लिए हम बात करेंगे ऐसे स्टूरेंट्स की जिनका एडमिशन पर्ष्ट इयर विकॉम हॉनर्स में 2023 की 2023 में हुआ था तो उन सभी का second year विकॉम हॉनर्स का एडमिशन का जो क्राइटेरिया है वो क्या रहेगा यह overall में बात कर रहा हूँ इनविश्टी की हर एक faculty के लिए क्योंकि अभी इसके उपर जो study है वो कर रही है और साथी साथी में वर्क जो है वो चल रहा है न्यू एड्यूकेशन पॉलिशी के according सब्सक्राइटेरिया जो भी स्थियर विकॉम हॉनर्स में 2023 में जिन्रों एडमिशन लिया था उनका क्या है वह अभी डिसाइड नहीं हो पाया है अभी फिलाल कोई भी अभी तक आपका जो पॉटल है वह भी स्टाइट में किया गया है क्योंकि न्यू एड्यूकेशन पॉलिशी के according अभी कोई भी जो रूल्स और गाइडलाइन है वह अभी हमें प्राप्त नहीं हुए या फिलाल आप सब्सक्राइट करें स्थियर विकॉम होनर्स के लिए ज आप सभी लोग आपके जो रेगुरल लेक्टर से वह अटेंड करें और आपकी जो एक्जाम है वह फाइनली आफ्टर नौरात्री फेस्टिवल के बाद यानि कि 15 अक्तोबर के बाद कंड़क की जाएगी और एनुशन प्रासेस की जो अपडेट है वह भी जल से जल आएग झाल से जल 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 से